हिंसा प्रभावित देश के पूर्वोत्तर राज्य Manipur में इंटरनेट सेवा बहाल कर दी गई है। इसके बाद जुलाई के महीने में लापता हुआ दो छात्रों के शव की तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल होने लगी। इस मामले पर राज्य सरकार ने फौरन कार्रवाई करने का भरोसा दिया है। क्या है खबर, देखते हैं ये रिपोर्ट।
Manipur में पिछले चार महीने में जो हुआ उसने पूरे देश को झकझोर के रख दिया। सरकार दावा कर रही है कि राज्य के हालात अब पहले के मुकाबले काफी बेहतर हो गए हैं, लेकिन सरकार के दावों में कितनी सच्चाई है वो प्रदेश में हो रही घटनाओं से पता चलता है। दरअसल Manipur में बयासी दिन से लापता राज्य में मोबाइल इंटरनेट सेवा बहाल होने के बाद दो छात्रों के शवों की तस्वीर सोशल मीडिया पर सामने आ गई। बताया जा रहा है कि ये दोनों ही छात्र छह जुलाई से लापता थे। सोशल मीडिया पर जो तस्वीर वायरल हो रही है उसे देखकर ऐसा लग रहा है कि जान लेने के बाद दोनों की तस्वीरें खींची गई हैं। एक तस्वीर में दोनों छात्र किसी जंगल में बैठे हुए नजर आ रहे हैं। उनके पीछे दो हथियारबंद लोग नजर आ रहे हैं, जबकि दूसरी तस्वीर में किसी जंगल में दोनों बच्चों के बॉडी जमीन पर गिरे हुए दिखाई दे रही हैं। हालांकि ये तस्वीर किस इलाके की है ये अभी तक साफ नहीं हो पाया है। जांच एजेंसियां इस बात का पता लगाने की कोशिश कर रही है और अभी तक दोनों के ही बॉडी को बरामद भी नहीं किया गया है। घटना को लेकर राज्य सरकार ने एक बयान भी जारी किया है, जिसमें कहा गया है कि मामला सामने आने के बाद इसे तुरंत सीबीआई को सौंप दिया गया। सरकार का कहना है कि इस घटना के दोषियों को कड़ी से कड़ी सजा दी जाएगी। साथ ही राज्य सरकार ने लोगों से शांति बनाए रखने की भी अपील की है। DB Live की रिपोर्ट।